Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आप अभी तक फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल पे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करिए, ज्वाइन करिए। दोस्तों अगर आप प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं या लर्निंग सेशंस ज्वाइन करना चाहते हैं जो फरवरी फिफ्थ से स्टार्ट हो रही है, आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हो। जुबिलेंट फूड के ऊपर मैं पहली बार बात कर रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, पहली बार है इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि मेरे मेल में एंड मेरे इंस्टाग्राम के पेज में कई क्वेरीज आई हैं जुबिलेंट फूड्स को लेके कि भाई सोहेल भाई स्टॉक के अंदर हम लोगों ने 600 पे एंट्री लिया है, जब से स्टॉक के अंदर एंट्री लिया है तब से स्टॉक नीचे गिरने लगा है, अभी स्टॉक के अंदर हम लोग फ्रेश बाइंग कहाँ पे करें, फ्रेश बाइंग यानी एवरेज कहाँ पे करें, और स्टॉक तो काफ़ी नीचे गिर गया है। तो कई लोग पूछ रहे हैं कि सोहेल भाई हम लोग स्टॉक के अंदर री एंट्री कहाँ पे करें यानी फ्रेश बाइंग कहाँ पे करें। तो दोस्तों आज मैं सब कुछ बताने वाला हूँ आपको आज की वीडियो में कि कैसे हम लोग इसके अंदर बाहर पड़ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोगों को थोड़ा पीछे का भी एनालिसिस लेना पड़ेगा, थोड़ा नज़दीक का भी एनालिसिस लेना पड़ेगा, क्योंकि स्टॉक बीच में स्प्लिट हुआ था पर कैंडल्स फॉर्मेशन के हिसाब से वही ब्रेकआउट एंड वही ब्रेकडाउन लेवल बनते हैं, तो उसके बेसिस पे हम लोग अभी काम करेंगे। तो अभी देखो यार स्टॉक के अंदर क्या हुआ है, स्टॉक के अंदर ये ब्रेकआउट है, ठीक है, और स्टॉक का क्या है, ये ट्रेडेड वैल्यू है। हम लोग समझते थे कभी भी कि कभी भी स्टॉक के अंदर या कौन से भी लेवल्स पे ब्रेकआउट बनता है तो अगर उस ब्रेकआउट से सपोर्ट नहीं ले रहा है तो स्टॉक क्या होगा, स्टॉक 100% फॉल होगा। तो स्टॉक यहाँ पे उसी तरीके से फॉल हुआ। अभी स्टॉक के अंदर हमारा देखो ये वाला था प्रीवियस ब्रेकआउट एंड उसके बाद सप्लाई का ब्रेकआउट यहाँ पे, यानी स्टॉक के अंदर चांसेस ज्यादा से ज्यादा है कि स्टॉक अगर स्टॉक अगर 421 का भी लेवल ब्रेक कर रहा है, 421 का लेवल अगर ब्रेक कर रहा है तो स्टॉक में 371 तक का डाउन ट्रेंड देखने को मिलेगा। डरो मत, कुछ नहीं होगा, ठीक है, कुछ भी नहीं होगा, डरने वाली बात नहीं है स्टॉक के अंदर। बस मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि स्टॉक मार्केट में अगर इस तरीके का पोजीशन बन गया तो हम लोगों को उसके ऊपर उसके बेसिस पे काम करना रहता है, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या हो रहा है, अभी यहाँ पे पोजीशन जो बन रही है ये पोजीशन पैनिक पोजीशन बन रही है पब्लिक के लिए, क्योंकि सही से डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि भाई एंट्री ले भी लें तो रिस्क कहाँ तक बन सकता है, डर रहा है, बोलने का मतलब है मेरा डर रहा है। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर ये वाला लेवल ब्रेक होगा तो डेफिनेटली 371 के पास ये आपको देखने को मिलेगा। अभी मैं डेफिनेटली 371 इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि स्टॉक के अंदर यहाँ पे सप्लाई है, स्टॉक में अगर आप देखेंगे इसके बाद कहीं पर भी सप्लाई नहीं देखा देखने को मिला। आपको sharp buying, sharp selling, sharp buying, sharp selling, sharp buying, sharp selling देखने को मिला, पर सप्लाई कहां पे भी देखने को नहीं मिला। अब सप्लाई कहां पे भी देखने को नहीं मिला, इसका मतलब हमारा जो प्रीवियस सप्लाई है उसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और अगर हम लोगों को री एंट्री भी करना है या रीबाई करना है या फ्रेश बाइंग भी करना है तो स्टॉक क्या करेगा, स्टॉक हम लोगों को अपॉर्चुनिटी देगा। कौन सी अपॉर्चुनिटी देगा? स्टॉक अपने को फ्रेश बाइंग का अपॉर्चुनिटी देगा। अगर वो देगा तो 421 लेवल ब्रेक करके देगा, अगर वो नहीं देगा तो यहाँ से रिट्रेसमेंट हमें जुबिलेंट फूड में देखने को मिलेगा। स्टॉक काफी समय से ओवरबॉट नहीं हुआ है, ओनली बाइंग सेलिंग हुआ है, ओवरबॉट नहीं हुआ है, जिस वजह से स्टॉक के अंदर हम लोगों को कंफर्मेशन ऑफ सेलिंग चल रहा है और कंपाउंड सेलिंग चल रहा है, जिस वजह से बॉटम फिशिंग स्टॉक के अंदर अभी चल रही है। जैसे बॉटम फिशिंग कंप्लीट हो जाएगा तो स्टॉक इमीडिएटली 600-700 भी नहीं जाएगा, स्टॉक 500 से लेके 300 के इन बिटवीन का रेंज बना के उसके इन बिटवीन ही ट्रेड करेगा। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर स्टॉक में एंट्री लेना है तो 370 380 तक का वेट करिए, अभी फ्रेश बाइंग मत लीजिए। और जो भी एवरेज करना चाहते हैं स्टॉक के अंदर दोस्तों, आप भी वेट करो एवरेज करने के लिए, जब तक प्रॉपर आप लोगों को लेवल नहीं मिल जाता एवरेज का तब तक एवरेज मत करो। अगर ऐसा जो कुछ भी एवरेज मेंटेन करना है वो अपने मैं फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल पे अपडेट कर दूंगा दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।